Aeroplane mode या flight mode me net kaise चलाते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन का कॉलिंग वाला सिस्टम डिसेबल करके अपने फ़ोन में आप flight mode या aeroplane mode में आप net चलाना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि आपके फ़ोन में net चलता रहे लेकिन आपके फ़ोन का जो कॉलिंग वाला सिस्टम है वो बंद हो जाए, कोई भी इनकमिंग कॉल आपके फ़ोन में ना आए, सिर्फ आपके फ़ोन का net चले, तो इस वीडियो में हम आपको आपके फ़ोन की एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताएंगे, एक सेटिंग बताएंगे। आप अपने फ़ोन में इस सेटिंग को ऑन करके बड़ी आसानी से आप aeroplane mode या flight mode में आप net चला पाएंगे। सिंपली इसके लिए देखिए, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आपको आना है। कोई भी कंपनी का कोई भी मॉडल आप फ़ोन इस्तेमाल करते हो, आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में आपको इस तरीके से आना है। यहाँ पे नीचे तरफ सबसे नीचे या सबसे ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा अबाउट फ़ोन का, आपको यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना है और नीचे तरफ स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑल स्पेस का, आपको सिंपली यहाँ पे ऑल स्पेस पे क्लिक करना है। इसके बाद सबसे नीचे तरफ आप आएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा इंटरनल स्टोरेज का। आपके फ़ोन में हो सकता है इंटरनल स्टोरेज या मेमोरी के नाम से हो आपके फ़ोन में, तो इंटरनल स्टोरेज पे आपको इस तरीके से जल्दी जल्दी से प्रेस करना है तीन से चार बार। जब आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा phone information one, phone information two. अगर आप यहाँ पे अपने फ़ोन में दो सिम लगा के रखे होंगे, दोनों सिम यहाँ पे आपको दिखाई देगी। तो जैसे कि अभी हमारे फ़ोन में सिर्फ एक ही सिम चालू है, सिम वन चालू है, तो हम यहाँ पे फ़ोन इन्फॉर्मेशन सिम वन वाली सेटिंग में पे हम क्लिक करेंगे। इस तरीके से फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन वाली सेटिंग पे क्लिक करेंगे। तो अभी हम अपने फ़ोन का देखिए, यहाँ से अपने फ़ोन को हम अभी flight mode में लगा देते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे flight mode में लगा दिया है। Flight mode में लगाने के बाद देखिए अभी हम अपने फ़ोन का net हम आपको चला के दिखा देते हैं। ये देखिए, यहाँ से हमारा फ़ोन का जो ऑनलाइन net था, देखिए ये यहाँ से हमारा बंद हो गया है, यहाँ से बंद हो गया हमारा गूगल क्रोम वगैरह अभी हम आपको चालू करके दिखा देते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं हमारा ये पूरी तरह से यहाँ से बंद हो गया है। ये देखिए यहाँ से बंद हो गया है। लेकिन अब हम यहाँ से ये जो सेटिंग है, इस सेटिंग को ऑन करके हम आपको दिखाएंगे। देखिए ये सेटिंग पे हम यहाँ पे आ गए हैं और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए अभी हम मोबाइल रेडियो पावर इसको हम यहाँ से ऑन करेंगे। ये आप देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में यहाँ से एक बार में ये ऑफ ऑन नहीं होता है, बार बार बंद हो जाता है, तो आपको सिंपली दो से तीन बार इसको आपको इस तरीके से इसमें क्लिक करके इसको चालू करना है। और चालू करने के बाद अब यहाँ से आप बैक होंगे और बैक होने के बाद अब आप अपने फ़ोन के यूट्यूब में आप जाएंगे, यहाँ से आप net चलाएंगे तो आपका net यहाँ से बराबर चलेगा। ये आप देख सकते हैं, ये आपका net बराबर चल रहा है। लेकिन आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन का जो aeroplane mode है या flight mode है वो अभी भी चालू है। यहाँ से आप कोई भी वीडियो यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं। ये देखिए कोई भी वीडियो आप प्ले कर सकते हैं। यहाँ से आपका क्रोम भी बराबर यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ से ये देखिए क्रोम भी बराबर वर्क करने लगा है, लेकिन हमारे फ़ोन का भी flight mode चालू है। जब कभी भी आपको इस सेटिंग को इसको बंद करना हो तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे देखिए आपको ये flight mode आपको यहाँ से ऑफ कर देना है इस तरीके से, तो आपके फ़ोन में नेटवर्क आना स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो net है वो net भी चलता रहेगा। जब भी कभी आपको इस तरीके सेटिंग करके और आपको बंद करना हो, सिंपली आपको अपने फ़ोन का aeroplane mode आपको बंद कर देना है, तो आपके फ़ोन की ये सेटिंग फिर से कॉलिंग वाला सिस्टम चालू हो जाएगा।